हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? बिल्कुल अच्छे होंगे, स्टडी अच्छा चल रहा होगा। तो आइए हम लोग 40 नंबर सेट तक देख चुके थे, 41 नंबर सेट है, ठीक है। edu teria का चल रहा है 5000 वाला, उसी का ये 41 नंबर सेट है, है ना। चलिए सेट नंबर 41 का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। अनुच्छेद 243 सी किसके, किससे संबंधित है? तो पंचायतों की संरचना से, पंचायतों की संरचना से। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थाई अस्थायी सदस्यों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन सही है? तो हो जाएगा ए, अब इनकी, इनकी कुल संख्या 10 है, किंतु मूलतः यह संख्या 6 थी, ये बिल्कुल सही है। केवल 2 वर्ष की अवधि के लिए वे निर्वाचित होते हैं, ठीक है, तो ये भी सही हो जाएगा। तो आपका हो जाएगा आंसर सी, ठीक है, सेकेंड का सी हो जाएगा। थर्ड का है, निम्नलिखित में कौन भारत के उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग लेता है? कौन लेता है? राज्यसभा के सदस्य, ये भी लेता है, लोकसभा के सदस्य, मतलब ऑप्शन ए हो जाएगा आपका। संविधान सभा द्वारा राष्ट्रीय ध्वज को कब स्वीकार किया गया? कब स्वीकार किया दोस्तों? ये है 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है। चलिए फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, किस चार्टर अधिनियम के तहत भारत में दास प्रथा को अवैध घोषित किया गया था? अवैध घोषित किया गया था दोस्तों 1833 ईस्वी का चार्टर अधिनियम, ठीक है। सार्वजनिक धन का संरक्षण कौन करता है? तो कौन करता है? सी ए जी, सी ए जी। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों को निम्नलिखित में से किसके द्वारा निष्कासित किया जा सकता है? तो वो किया जा सकता है आपका राष्ट्रपति के द्वारा, ठीक है। 8 नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन राज्य सूची का विषय नहीं है? राज्य सूची का विषय नहीं है, वो है समाचार पत्र, ठीक है, समाचार पत्र। 9 नंबर क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम किस वर्ष हुई थी? तो किस वर्ष हुई थी? 1946 ईस्वी को, ठीक है। चरित्रहीन पुस्तक के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? तो वो है आपका शरत चंद्र चट्टोपाध्याय, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन जननायक के उपमा उपनाम से प्रसिद्ध है? उपनाम से प्रसिद्ध है तो हो जाएगा आपका कर्पूरी ठाकुर। बिरजू महाराज का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो इनका है कथक से, कथक, कथक से, ठीक है, कथक। अगला क्वेश्चन है 13 नंबर, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण आई ए ई ए का मुख्यालय कहाँ स्थित है? वो है स्थित वियना में, वियना। हिंदुस्तान एयर एरोनॉटिक्स लिमिटेड की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो किस वर्ष की गई थी दोस्तों? 1940 ईस्वी को। निम्नलिखित में से किस शासक को शिलादित्य कहा गया है? शिलादित्य कहा गया है हर्षवर्धन को, हर्षवर्धन को, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है सिक्सटीन नंबर, किस वंश के शासनकाल में तीनों संगमों का आयोजन किया गया था? तीनों संगमों का आयोजन किया था पांड्य, ठीक है, पांड्य। किस वंश के शासक, किस वंश के शासकों ने सर्वाधिक समय तक दिल्ली सल्तनत पर शासन किया था? दिल्ली सल्तनत पर शासन किया था दोस्तों वो तुगलक वंश, ठीक है, तुगलक वंश। और खतौली का युद्ध कब हुआ था? खतौली, खतौली का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ अठारह ईस्वी में, पंद्रह सौ अठारह ईस्वी में हुआ था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस, किस शासक के शासनकाल में उपनिषदों का फारसी भाषा में अनुवाद किया गया? तो वो है शाहजहां, शाहजहां, ठीक है। चलिए बीस नंबर क्वेश्चन, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना निम्न में से किसने की थी? तो निम्न में से किसने की थी दोस्तों? वो की थी बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक। निम्नलिखित नेताओं में कौन स्वदेशी, स्वदेशी के समर्थक थे? स्वदेशी के समर्थक थे वो है अरविंद घोष, अरविंद घोष, ठीक है। चलिए अरविंद घोष। अनुशीलन समिति का गठन किसके द्वारा किया गया था? अनुशीलन समिति का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो वो है आपका पी मित्रा, पी मित्रा। फ्रेंच क्रांति के दौरान दूसरी संपत्ति का हिस्सा कौन था? तो वो था आपका उच्च वर्ग, उच्च वर्ग, ठीक है। चलिए निम्नलिखित घटनाओं को काल क्रमानुसार रखिए, काल क्रमानुसार से आपको रखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए क्या रखेंगे आप, किस प्रकार से रखेंगे? तो ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन हो जाएगा आपका ए, रखिए। फोर्थ का एक नंबर में आएगा, मतलब तृतीय पहले होगा, एक नंबर में तृतीय होगा, ठीक है। दूसरा नंबर में होगा आपका प्रथम बर्मा युद्ध, ठीक है। तीसरा नंबर में होगा आपका, तीसरा नंबर में, तीसरा नंबर में होगा आपका, तीसरा नंबर में होगा सेकंड वाला, ठीक है। चौथा नंबर में होगा आपका फर्स्ट वाला। तो ये ऑप्शन हो जाएगा आपका। एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल, तीन मानव कंकाल किस स्थान से प्राप्त हुआ है? एक ही कब्र से, दमदमा, लोथल, बुर्जहोम, कहाँ से हुआ है? दमदमा से, दमदमा से हुआ था ना, एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल हुआ था दमदमा से। निम्नलिखित में से कौन उत्पादन के चार प्रमुख कारक है? चार प्रमुख कारक है, वो है आपका भूमि, श्रम, पूंजी, संगठन, भूमि, श्रम, पूंजी, संगठन, ठीक है। चलिए घटिया वस्तु के लिए मांग गिरती है जब, मांग गिरती है जब, जब, जब आय बढ़ती है, आय बढ़ती है तब। राजस्व घाटे की अपेक्षा राजकोषीय घाटा सदैव रहेगा, सदैव रहेगा, सदैव रहेगा। हम्म, अधिक। भारत में गरीबी निर्धारण हेतु सी रंगराजन, रंगराजन समिति का गठन कब किया गया था? तो कब किया गया था? बारह दो हज़ार बारह ईस्वी में, ठीक है। निम्नलिखित में से किसने ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना की थी? ग्रीन हाउस तो है Joseph Fourier, Joseph Fourier, Joseph Fourier. चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है उसको टिक लगाना है आपको। पेरियार राष्ट्रीय उद्यान हंगुल, ये है आपका गलत, ठीक है। और जो है तीन वो सही है तो उसको पढ़ लेते हैं, वो याद रहना चाहिए, ठीक है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान बाघ, मानस राष्ट्रीय उद्यान हाथी और राजाजी राष्ट्रीय उद्यान हाथी। राजाजी मानस, राजाजी मानस राष्ट्रीय उद्यान हाथी, हाथी हो जाएगा। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान बाघ का है। युमयांग घाटी किस राज्य में स्थित है? युमयांग, युम। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा जल डमरू मध्य स्ट्रेट ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को अलग करता है? तस्मानिया को अलग करता है वो है बॉस, ठीक है। गेहूं की खेती के लिए क्या आवश्यक है? क्या आवश्यक है? संयत तापमान तथा संयत वर्षा, ठीक है। संयत, संयत तापमान तथा संयत वर्षा। भारत एवं पाकिस्तान के बीच सिंधु जल समझौता कब हुआ था? सिंधु जल समझौता कब हुआ था? 1960 ईस्वी में, ठीक है। चलिए, दस्त ए, दस्त ए लुट रेगिस्तान का संबंध किस देश से है? तो वो है आपका ईरान से। और निम्नलिखित में कौन सी ठंडी जलधारा का उदाहरण नहीं है? तो वो है आपका क्यूरोसियो, क्यूरोसियो, ठीक है। काली मिट्टी का निर्माण किस प्रकार के चट्टानों के टूटने से होती है? वो होती है आपका बेसाल्ट, बेसाल्ट चट्टान के टूटने से। जीवित प्राणियों के शरीर में होने वाली निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया, कौन सी एक प्रक्रिया पाचन प्रक्रिया है? तो पाचन प्रक्रिया आपका प्रोटीन का एमिनो अम्लों में विघटन, ठीक है। चलिए, पूरे शरीर में ऑक्सीजन O2 ले जाने में महत्वपूर्ण भूमिका कौन निभाता है? वो लाल रक्त कणिका, लाल रक्त कणिका। दुधारू पशुओं की निम्नलिखित बीमारियों में से कौन सी संक्रमणीय, संक्रमणीय है? कौन सी संक्रमणीय है? तो वो हो जाएगा आपका फुट एवं माउथ, ये भी है, और एंथ्रो, एंथ्रेक्स, एंथ्रेक्स ये भी है, ब्लैक क्वार्टर ये भी है, ब्लैक क्वार्टर, काउपॉक्स, काउपॉक्स ये भी है, तो इसलिए ऑप्शन डी हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। चलिए 42 नंबर क्वेश्चन पे आ जाइए। 42 नंबर क्वेश्चन कहता है ट्राई, ट्राई ग्ली, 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 ट्राइग्लिसराइड क्या है? ट्राइग्लिसराइड क्या है? वो है आपका, अ, वसा, वसा है, वसा। अस्पतालों से निकलने वाले जैविक कचरे के निपटाने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? सबसे अच्छा तरीका क्या है? वो है आपका भस्मीकरण, भस्मीकरण। इंसुलिन हार्मोन, इंसुलिन हार्मोन है पेप्टाइड, पेप्टाइड, ठीक है। और 45 नंबर का क्वेश्चन, 45 नंबर, लंबे समय तक कठोर शारीरिक कार्य के पश्चात मांसपेशियों में थकान का अनुभव होने के, का कारण होता है, होने का कारण होता है दोस्तों लैक्टिक अम्ल का संचय, लैक्टिक अम्ल का संचय। जीवित प्राणियों में क्रमिक विकास की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा एक क्रमिक विकास का सही अनुक्रम है? सही अनुक्रम है सार्क, कच्छप, उदविलाव, ठीक है, उदविलाव। अगला है, निम्न में से कौन धनात्मक आवेश रहित होते हैं? धनात्मक आवेश रहित कौन होते हैं? तो होता है बीटा कण, ठीक है, बीटा कण, बीटा कण। अगला है, लिटमस विलयन जब ना तो अम्लीय होता है ना तो क्षारीय, तब वह किस रंग का होता है? तब वह रंग होता है बैगनी, बैगनी रंग का होता है। निम्न में से कौन अदिश राशि का उदाहरण है? अदिश राशि का उदाहरण है ऊर्जा। और किसी वस्तु का जड़त्व मापने के लिए कौन सी इकाई का प्रयोग किया जाता है? द्रव्यमान का, ठीक है, द्रव्यमान का। स्मरणीय तथ्य है, क्या है स्मरणीय तथ्य? आ जाइए देखिए। सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी है घूमगढ़ी, धूपगढ़ी। और दक्कन का पठार स्थित है महाराष्ट्र में, दक्कन का पठार। धार धारवाड़ का पठार स्थित है कर्नाटक में, धारवाड़। बाबा बुदन ब्रह्मगिरी की पहाड़ियाँ स्थित है कर्नाटक में, कर्नाटक में। नीलगिरी की पहाड़ियाँ स्थित है तमिलनाडु में, तमिलनाडु में। पूर्वी घाट तथा पश्चिमी घाट का मिलन स्थल है नीलगिरी की पहाड़ी, नीलगिरी की पहाड़ी। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है अन्नमुदी, अन्नमुदी, अन्नमुदी। भारत के पूर्वी समुद्री तट एवं उसका विभाजन, कोरोमंडल तट कन्याकुमारी से कृष्णा डेल्टा तक और गोलकुंडा तट कृष्णा डेल्टा से गोदावरी डेल्टा तक, उत्तरी सरकार तट गोदावरी डेल्टा से उत्तरी तटीय भाग तक। भारत के पूर्वी तट पर स्थित प्रमुख बंदरगाह पाराद्वीप ओडिशा, कोलकाता पश्चिम बंगाल, विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश। भारत के पश्चिमी समुद्री तट एवं उसका विभाजन कोंकण तट गुजरात से गोवा तक, केनरा तट गोवा से मंगलुरु तक, मालाबार तट मंगलुरु से कन्याकुमारी तक। भारत के पश्चिमी तट पर स्थित प्रमुख बंदरगाह कांडला गुजरात, मारमा गोवा, गोवा, मुंबई महाराष्ट्र, नहावासोवा, नहावासोवा महाराष्ट्र, मंगलुरु कर्नाटक, मंगलुरु कर्नाटक, कोच्चि केरल। पोर्ट ब्लेयर स्थित है दक्षिणी अंडमान में, दक्षिणी अंडमान में। अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी है सैंडल पीक। पंबन द्वीप स्थित है मन्नार की खाड़ी में, मन्नार की खाड़ी में। तो ये हो गया आपका 41। आ जाइए 42 में, ठीक है, 42 में आ जाइए। 42 में आपका फर्स्ट क्वेश्चन है बाबू, 42 में फर्स्ट क्वेश्चन है, क्या कहता है?
देखिएगा, मोनालोवा निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? मोनालोवा, चलिए मारिए ठीक, सक्रिय ज्वालामुखी का, ठीक है। भारत में जंगली गधे का प्राकृतिक निवास स्थान कहाँ है? वो है आपका कच्छ के रण में, कच्छ के रण में, कच्छ के रण में। भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट की दूरी भूमध्य रेखा से कितनी है? भूमध्य रेखा से कितनी है? एक मिनट, भूमध्य रेखा से कितनी है बाबू? तो वो है आपका 876 किलोमीटर, सी, सी हो जाएगा उसका आंसर। अगला क्वेश्चन है फोर्थ नंबर, अरुणाचल प्रदेश के उत्तर पश्चिमी भाग में स्थित दर्रा निम्न में से कौन सा है? कौन सा है? तो बोमडिला, बोमडिला। ब्राह्मणी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? वो है आपका महानदी की। मुद्रा प्रसार, प्रसार को श्रेष्ठ तरीके से वर्णित किया जा सकता है, श्रेष्ठ तरीके से वर्णित किया जा सकता है ऊंची कीमतें, ठीक है, ऊंची कीमतें। भारत में मुद्रा को जारी करने और उसके विनियमन, विनियमन पर लागू होने वाली पद्धति को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? वो कहा जाता है न्यूनतम रिजर्व अनुपात, ठीक है। संरचनात्मक बेरोजगारी का कारण है अपर्याप्त उत्पादन क्षमता, ठीक है। बैंक दर में कमी का ऋण की उपलब्धता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो वो ऋण बढ़ जाएगा, ठीक है, ऋण बढ़ जाएगा। कोर्ट निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित खेल परिसर का नाम नहीं है? किसका है? तो ये हो जाएगा आंसर इसका पोलो, पोलो, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। फिल्म क्षेत्र में दिया जाने वाला प्रसिद्ध ऑस्कर पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। बिस्मिल्लाह खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से था? किस वाद्य यंत्र से था? शहनाई से। भारतीय थल सेना के पूर्वी कमांड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? वो स्थित है आपका कोलकाता में। विश्व आदिवासी दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? किस तिथि को मनाया जाता है? तो 9 अगस्त को मनाया जाता है। अगला है, वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में विश्व पर्यावरण सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था? तो वो गया था क्योटो, क्योटो में। राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन के अनुसार कौन सा वन का संवर्ग नहीं है? आपका राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा, ठीक है। चलिए, सुमेलित नहीं है उसको बताना है आपको सत्रह नंबर क्वेश्चन में, ठीक है। तो ये हो जाएगा सत्रह नंबर में सुमेलित यही नहीं है, तो हो जाएगा बांदीपुर कर्नाटक सही है, राजाजी उत्तराखंड, सिमलीपाल उड़ीसा, राजाजी उत्तराखंड। निम्नलिखित में से निकले में कौन सा जैव निम्नीकरण है? निम्नीकरण है तो वो हो जाएगा रबर। किस वेद के रचनाओं को पढ़ने वाले ऋषि को होत्री कहा जाता है? तो वो है आपका ऋग्वेद, ठीक है, ऋग्वेद। निम्नलिखित में से कौन वेदांग नहीं है? वेदांग नहीं है, ज्ञान हो जाएगा, ज्ञान। चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित दर्शन तथा उनके प्रवर्तक में कौन सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है उसको टिक लगाना है। तो सी नंबर का जो है ना सुमेलित नहीं है, सही नहीं है। तो सही कौन कौन सा? न्याय का गौतम और सांख्य का कपिल और वैशेषिक का उलुक, उलुक, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा मुगल शासकों का गलत अनुक्रम है? गलत अनुक्रम है अकबर, शाहजहां, जहांगीर, ये, ये जो है गलत है, ठीक है। और अकबर, जहांगीर, शाहजहां, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, बाबर, हुमायूं, अकबर, बाबर, हुमायूं, अकबर, ये सब सही है। अकबर, जहांगीर, शाहजहां, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब शासन जो किए थे ना उसके उपलक्ष्य में है। निम्नलिखित में से किसे बंगाल में मुस्लिम पुनर्जागरण के जनक के रूप में जाना जाता है? कौन है जनक के रूप में जाना जाता है जो? वो है आपका नवाब अब्दुल लतीफ़ खां, ठीक है। चलिए, अकबर ने अपने राजधानी को आगरा से फतेहपुर, आगरा से फतेहपुर सीकरी किस वर्ष स्थानांतरित किया था? किस वर्ष स्थानांतरित किया था? तो हो जाएगा आपका 1571 ईस्वी को। झलकी की संधि निम्न में से किसके मध्य हुई थी? झलकी की संधि वो होता निजाम एवं बालाजी, बालाजी बाजीराव, ठीक है। चार्ल्स मेटकॉफ तथा रंजीत सिंह के मध्य अमृतसर की संधि किस वर्ष हुई थी? तो किस वर्ष हुई थी दोस्तों? ये हुआ था आपका उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को, ठीक है, उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को किसने पूर्णतया सिपाही विद्रोह कहा था? किसने कहा था? किसने कहा था सिपाही विद्रोह था? लॉरेंस एवं सीले, लॉरेंस एवं सीले। फर फराइजी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? फराइजी, फराइजी का आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो किया था आपका सरियातुल्ला मियाँ, सरियातुल्ला मियाँ, ठीक है। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए निर्वाचक मंडल में कितने सदस्य क्रमशः प्रस्तावक एवं अनुमोदक होते हैं? हो जाएगा आपका पचास एवं पचास, ठीक है। परिसीमन आयोग 2002 के अनुसार अनुसूचित जातियों के लिए लोकसभा में आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है? वो है आपका चौरासी, एट्टी फोर। प्राकलन समिति के सदस्यों की कार्य अवधि होती है, वो होती है मई और अप्रैल में, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा के समक्ष उद्देश्य प्रस्ताव को कब प्रस्तुत किया? प्रस्तुत किया, कब प्रस्तुत किया? वो हो जाएगा आपका तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है विधि निर्माण, एक मिनट, अगला क्वेश्चन है विधि निर्माण की प्रक्रिया भारत संविधान में किस देश से के संविधान से लिया गया है? किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ब्रिटेन से। किस वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को संविधान का अंग नहीं माना था? तो नहीं माना था आपका बेरूबाड़ीवाद। ठीक है, अल्पसंख्यक वर्गों, एक मिनट इसको ऊपर कर लेते हैं। अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? वो है अनुच्छेद उनतीस में। निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है? तो वो है आपका अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार। ठीक है, चलिए, केंद्र तथा राज्यों के मध्य वित्त का विभाजन निम्न में से किसकी संस्तुतियों संस्तुतियों के आधार पर किया जाता है? तो वह है आपका वित्त आयोग। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ प्रकाश संश्लेषण के दौरान दौरान अपचयित होता है? अपचयित होता है वो है carbon dioxide, carbon dioxide. उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, सार्वजनिक मूत्रालय से गंध किस गैस के प्रभाव के कारण आता है? अमोनिया, अमोनिया, अमोनिया के कारण। ठीक है, चलिए फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक है? वो है आपका मीथेन। और गति के नियम को निम्नलिखित में से किसने प्रतिपादित किया था? वो किया था आपका न्यूटन, न्यूटन। निम्नलिखित में से कौन ऊष्मा की इकाई नहीं है? ऊष्मा की इकाई नहीं है दोस्तों, वो है आपका वाट, वाट। ठीक है, वाट हो जाएगा इसका। एक सुरंग में सौ वाट क्षमता वाले पांच लगातार बल्ब बीस घंटा तक जलाए जाते हैं तो कुल विद्युत लागत कितनी होगी? कितनी होगी? वो हो जाएगा दस यूनिट, दस यूनिट। फोर्टी फोर नंबर जो है, लोहे पर जंग लगने में उसमें भार पर क्या प्रभाव पड़ता है? वो बढ़ता है। ठीक है, ब्रेसिका, ब्रेसिका कंपेस्ट्री, कंपेस्ट्रिस किस पौधे का वानस्पति नाम है? वानस्पति नाम है सरसों। निम्न में से सूत्र विभाजन की सबसे लंबी स्टेज कौन सी है? तो कौन सी है दोस्तों? आपको याद होना चाहिए, ये हो जाएगा प्रोफेज। ठीक है, प्रोफेज। ग्लाई ग्लाइकोजन का संग्रह शरीर के किस अंग में होता है? वो होता है आपका यकृत तथा पेशियां में, यकृत तथा पेशियां में। अगला है कार्बोहाइड्रेट। अच्छा, शरीर के लिए लिए एंजाइम बहुत आवश्यक है क्योंकि क्योंकि जीव रासायनिक क्रियाओं के उत्प्रेरक है। ठीक है, सी नंबर हो जाएगा। कार्बोहाइड्रेट पाचन के अंतिम उत्पादक क्या होता है? तो वो होता है आपका मोनोसैक्राइडस, मोनोसैक्राइडस। यूरिया का निर्माण शरीर के किस अंग में होता है? तो वो होता है यकृत में। ठीक है, यकृत में। स्मरणीय तथ्य है, स्मरणीय तथ्य, अलकनंदा एवं भागीरथी का संगम स्थल है देवप्राय, देवप्रयाग, देवप्रयाग। ठीक है, देवप्रयाग।
देवप्रयाग के बाद अलकनंदा एवं भागीरथी को जाना जाता है गंगा के नाम से। गंगा नदी भारत के मैदानी भाग में प्रवेश करती है हरिद्वार के निकट, ठीक है, हरिद्वार के निकट। गंगा नदी को बांग्लादेश में जाना जाता है पद्मा के नाम से, पद्मा के नाम से जाना जाता है गंगा को। ब्रह्मपुत्र नदी को ब, को बांग्लादेश में जाना जाता है जमुना के नाम से, गंगा यमुना सरस्वती, ठीक है। ब्रह्मपुत्र नदी को जाना जाता है जमुना के नाम से, ठीक है। ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में जाना जाता है सांगपो, सांगपो के नाम से, सांगपो के नाम से। अलकनंदा एवं भागीरथी देवप्रयाग में मिलता है, अलकनंदा एवं भागीरथी देवप्रयाग में मिलता है। अलकनंदा एवं मंदाकिनी वो रुद्रप्रयाग में मिलते हैं, रुद्रप्रयाग में अलकनंदा एवं मंदाकिनी। और अलकनंदा एवं पिंडारी कर्ण प्रयाग में मिलता है। धौली गंगा एवं विष्णु गंगा विष्णु प्रयाग में, विष्णु प्रयाग में, ठीक है, विष्णु प्रयाग में। अगला है नदी और उद्गम स्थल और सहायक नदी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है नदी वाला। सिंधु नदी मानसरोवर झील, मानसरोवर झील सिंधु का जो उद्गम स्थल है मानसरोवर झील है। और सहायक नदी है सिंधु का, सिंधु का सहायक नदी सतलज, चिनाब, रावी, ब्यास, झेलम, यथा सिंधु नदी का सहायक नदी। गंगा नदी का, गंगा नदी गोमुख हिमानी, गोमुख हिमानी उद्गम स्थल है गोमुख हिमानी, इसका है सहायक नदी यमुना, गंडक, बागमती, रामगंगा आदि। यमुना, गंडक, बागमती, रामगंगा आदि गंगा नदी का, ठीक है। यमुना नदी, यमुना नदी का है यमुनोत्री हिमानी, यमुने यमुनोत्री हिमानी से ये निकलता है। और इसका सहायक नदी जो है चंबल, बेतवा, केन, चंबल, बेतवा, केन। और कोसी नदी का, कोसी नदी कहाँ से निकलता है, उद्गम स्थान क्या है, गोसाई नाथ चोटी, गोसाई नाथ चोटी, गोसाई नाथ चोटी। और इसका जो सहायक नदी है लिखू, दूध कोसी, भोट कोसी, यारू, लिखू, दूध कोसी, भोट कोसी, यारू, ठीक है। नर्मदा, नर्मदा हो जाएगा अमरकंटक, अमरकंटक से निकलती है। कोसी कहाँ से निकलता था, गोसाई नाथ चोटी, याद रखिएगा गोसाई नाथ चोटी। नर्मदा, अमरकंटक, अमरकंटक, हालन, बंजार, तवा, हालन, बंजार, तवा। नर्मदा नदी का जो है सहायक नदी है हालन, बंजार, तवा। ब्रह्मपुत्र नदी कहाँ से निकलता है, चेम युंग युंग डुंग हिमानी, चेम युंग डुंग हिमानी ब्रह्मपुत्र नदी निकलता है, मानसरोवर झील इसको बोलते हैं, ठीक है। चेम युंग डुंग हिमानी मानसरोवर झील ब्रह्मपुत्र नदी वहां से निकलता है। क्या है सहायक नदी, मानस, तीस्ता, सु, सुबनसिरी, दिवंग, दिवांग, सुबनसिरी, सुबनसिरी, दिवांग, लोहित, लोहित, ठीक है। चलिए महानदी, महानदी कहाँ से निकलता है, सिहावा के पास से, छत्तीसगढ़, सिहावा के पास से, सिहावा, सिहावा के पास से। तो ये हो जाएगा कि इसका सहायक नदी कौन है, ब्राह्मणी वैतरणी, ब्राह्मणी वैतरणी। कृष्ण, कृष्णा नदी, कृष्णा नदी महाबालेश्वर की पहाड़ी से निकलता है, महाबालेश्वर की पहाड़ी से निकलता है कृष्णा नदी। यह है पंचगंगा, दूधगंगा, घाट प्रभा, माल प्रभा, मूसी, भीमा, तुंगभद्रा, इतना सारा इसका है सहायक नदी। कृष्णा नदी का पंचगंगा, दूधगंगा, घाट प्रभा, मालप्रभा, मूसी, भीमा, तुंगभद्रा, इतना सारा इसका सहायक नदी है। और गोदावरी नदी त्र्यंबक, त्र्यंबक की पहाड़ी से ये निकलता है, त्र्यंबक की पहाड़ी से निकलता है गोदावरी नदी। क्या है? बेनगंगा, पेनगंगा, मंजीरा, शबरी, वर्धा, प्राणहिता, ये सब है सहायक नदी। कावेरी नदी, कावेरी ब्रह्मगिरी की पहाड़ी से निकलती है कावेरी नदी, उसका सहायक नदी है भवानी, अमरावती, हेमावती, भवानी, अमरावती, हेमावती, ठीक है। चलिए, प्रमुख जल संधि एट डिग्री चैनल मालदीव एवं मिनिकाय, मालदीव एवं मिनिकाय, ठीक है। Nine degree channel, nine degree channel, nine degree channel क्या हो जाएगा? लक्षद्वीप एवं मिनिकॉय, मिनिकॉय, लक्षद्वीप एवं मिनिकॉय। टेन डिग्री चैनल लघु अंडमान एवं कार निकोबार, कार निकोबार, लघु अंडमान एवं कार निकोबार, ठीक है। डंकन पास, डंकन पास लघु अंडमान एवं दक्षिण अंडमान, दक्षिण अंडमान। कोको चैनल, कोको द्वीप एवं उत्तरी अंडमान, कोको द्वीप एवं उत्तरी अंडमान। पाक स्ट्रेट, पाक स्ट्रेट तमिलनाडु एवं श्रीलंका, तमिलनाडु एवं श्रृंखला श्रीलंका। मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु एवं श्रीलंका, मन्नार की खाड़ी, ठीक है। चलिए अगला है, भारत की सबसे बड़ी तटीय झील है चिल्का झील। भारत की सबसे बड़ी तटीय झील है चिल्का झील। भारत में सबसे खारे पानी का झील है चिल्का झील, खारे पानी का तटीय झील है चिल्का झील, खारे पानी का है चिल्का झील। भारत में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है बुलर झील, बुलर झील में मीठा पानी मिलता है। भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है गोविंद वल्लभ पंत सागर झील, गोविंद वल्लभ पंत सागर झील। भारत में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील है चोलामू झील, चोलामू। भारत में ज्वालामुखी उदार द्वारा निर्मित झील है लोनार झील, लोनार झील। हैदराबाद एवं सिकंदराबाद के स्थित के मध्य स्थित झील है हुसैन सागर झील, हुसैन सागर झील। लोकटक, लोकटक झील स्थित है मणिपुर, लोकटक झील स्थित है मणिपुर। बेम्बानाड, बेम्बानाड, बेम्बानाड झील स्थित है केरल, बेम्बानाड झील स्थित है केरल में, ठीक है। चलिए practice number, practice set number forty three, forty three practice set number पे आ जाइए। क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किस नदी को ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी माना गया है? सबसे पवित्र नदी माना गया है दोस्तों, उसको टिक लगाना है सरस्वती। प्राचीन भारत में पहला विदेशी आक्रमण किसके द्वारा किया गया था? तो वह है ईरानियों के द्वारा किया गया था, ईरानियों के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है, ऐतिहासिक दृष्टिकोण से प्रसिद्ध कालसी स्थान का संबंध किस शासक से है? किस शासक से है? तो वो अशोक से है। किस मुगल शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार करने का फरमान दिया था? व्यापार करने का, तो जहांगीर हो जाएगा, जहांगीर, ठीक है, जहांगीर। अगला क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो किसके द्वारा किया गया था? स्वामी विवेकानंद के द्वारा। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन का आयोजन कब किया गया था? तो किया गया था 7 सितंबर 1931 ईस्वी को, ठीक है। उन्नीस सौ बयालीस में राजेंद्र प्रसाद को गिरफ्तार करके जिस किस जेल में रखा गया था? तो किस जेल में रखा गया था? तो बांकीपुर जेल में रखा गया था दोस्तों, बांकीपुर जेल में रखा गया था, बांकीपुर जेल, ठीक है। व्यक्तिगत सत्याग्रह में प्रथम सत्याग्रही किसे चुना गया था? तो किसे चुना गया था दोस्तों? विनोबा भावे को, विनोबा भावे को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने मित्र मेला संघ की शुरुआत की थी? मित्र मेला बीडी सावरकर, बीडी सावरकर। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो कहाँ हुआ था दोस्तों? बांकीपुर में हुआ था, बांकीपुर में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद कहा था? वो था आपका जी ऑस्टिन, जी ऑस्टिन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, अच्छा लग रहा है दोस्तों तो शेयर कीजिएगा। भारत के संविधान के अनुच्छेद 368 के अनुसार अनुसार के कार्यकाल के दौरान उनके खिलाफ अदालत में कोई आपराधिक कार्यवाही नहीं शुरू की जा सकती, कार्यवाही नहीं शुरू की जा सकती। दोस्तों राज्यपाल हो जाएगा, राज्यपाल के कार्यकाल के दौरान, ठीक है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद छुआछूत उन्मूलन से संबंधित है? छुआछूत, छुआछूत अनुच्छेद सत्रह, अनुच्छेद सत्रह से छुआछूत, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राज्यीय परिषद का अध्यक्ष निम्न में से कौन होता है? तो कौन होता है दोस्तों? प्रधानमंत्री होता है। निम्न में से कौन लोकसभा अध्यक्ष को अध्यक्ष पद हेतु शपथ दिलाता है? वो है आपका दोस्तों उपयुक्त में से कोई नहीं, जो दिया हुआ है ऑप्शन में से कोई नहीं है। अगला क्वेश्चन है, भू राजस्व एवं लोक व्यवस्था निम्न में से किस सूची का विषय है? किस सूची का विषय है? वो है राज्य सूची, राज्य सूची, ठीक है। भारत में सर्वप्रथम किस राज्य को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था? सबसे प्रथम, सबसे प्रथम वो असम को दिया गया था। पंचायती राज्य का प्रमुख लक्ष्य क्या है? पंचायती राज्य का प्रमुख लक्ष्य क्या है? ग्रामवासियों में शक्ति का विकेंद्रीकरण, विकेंद्रीकरण, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, संसदीय विशेषाधिकार किस देश के संविधान से लिया गया है? वो लिया गया है ब्रिटेन से। निम्नलिखित में कौन तृतीय क्षेत्र का भाग है? तृतीय क्षेत्र का भाग है दोस्तों विद्युत, विद्युत, विद्युत है। ट्वेंटी वन नंबर, अर्थशास्त्र में उत्पादन का अर्थ है उपयोगिता, उत्पादन का अर्थ है उपयोगिता, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित में कौन, कौन सा, कौन साख निर्धारण एजेंसी नहीं है?
बताना है आपको सी ए आर ई, ठीक है। भारत में जिन्सों के निर्यात की श्रेणी है, श्रेणी है वो है आपका उपयुक्त सभी, मतलब कि परंपरागत निर्यात वस्तु और अपरंपरागत किंतु अनिश्चितता वाली वस्तु और अपरंपरागत अच्छी संभावना वाली वस्तु, ठीक है। चलिए, महारत्न, महारत्न कंपनी गेल की स्थापना कब की गई थी? गेल की स्थापना कब की गई थी? तो वो है दोस्तों आपका उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को, ठीक है, उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को। किस किसी जलीय वातावरण में स्वतंत्र एवं स्थूलदर्शीय प्राणियों को किस प्रकार उल्लेखित किया जाता है? किस प्रकार उल्लेखित किया जाता है? तरनक, तरनक। वल वल्पक्रम, वल्पक्रम राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो किस राज्य में स्थित है? वो है मेघालय में, ठीक है, मेघालय में। <coughs> भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ है? विज्ञान सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ है? तो वो है आपका कोलकाता में, ठीक है। विश्व आपदा नियंत्रण दिवस कब मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है तेरह अक्टूबर को। खासा जनजाति किस राज्य की एक प्रमुख जनजाति है? उत्तराखंड की। कहाँ की? उत्तराखंड की, उत्तराखंड। कोरिया जल संधि किसे जोड़ती है? कोरिया जल संधि किसे जोड़ती है? तो जापान सागर, पूर्वी चीन सागर को, ठीक है। आ, किस देश के घास के मैदान को पंपास कहा जाता है? पंपास, पंपास अर्जेंटीना का, ठीक है, अर्जेंटीना का। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, सही है? आ, तो हो जाएगा आपका आंसर मैग्मा में गैस होती है किंतु लावा में नहीं। मैग्मा में गैस होती है, लावा में नहीं होती है। रासायनिक हथियार निषेध संगठन ओ पी सी डब्ल्यू का मुख्यालय कहाँ है? ओ पी सी डब्ल्यू का मुख्यालय द हेग में है, द हेग में, the Hague, the Hague, the Hague, ठीक है। चलिए, स्नेल का नियम संबंधित है, स्नेल, स्नेल का नियम है प्रकाश के अपवर्तन से, ठीक है, प्रकाश के अपवर्तन से। चलिए मिलान कीजिए, उत्तर दीजिए, ठीक है, मिलान कीजिए। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, कितना नंबर क्वेश्चन है? थर्टी फाइव। मिलान कीजिए। क्यूसेक, क्यूसेक का हो गया प्रवाह की दर, और बाइट, बाइट का हो जाएगा आपका कंप्यूटर, कंप्यूटर, और रिक्टर का हो जाएगा आपका, रिक्टर का हो जाएगा भूकंप की तीव्रता, भूकंप की तीव्रता। वार, वार का हो जाएगा आपका, वार का हो जाएगा दाब, वार का हो जाएगा दाब, तो आंसर हो जाएगा बी का, ठीक है। उस बल का नाम बताएं, उस बल का नाम बताएं जिन जिसके परिणाम स्वरूप दो परस्पर प्रभावी वस्तुओं के बीच प्रत्यक्ष भौतिक संपर्क होता है, भौतिक संपर्क होता है, वो हो जाएगा संपर्क बल। कोका कोला जैसे शीतल पेयों में क्या पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है? पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है कैफीन, ठीक है, कैफीन पाया जाता है, कैफीन।
कैफीन पाया जाता है। अगला है, जल के अणु में कौन सा संकरण होता है? कौन सा संकरण होता है? तो आप बताएंगे, नहीं बताएंगे? एस पी थ्री। निम्न में से कौन रेडियो सक्रिय नहीं है? रेडियो सक्रिय नहीं है जिरकोनियम, जिरकोनियम। और चालीस में है, टेप रिकॉर्डर ध्वनियों, ध्वनियों को किस रूप में रिकॉर्ड करता है? तो वो करता है चुंबकीय ऊर्जा में, चुंबकीय ऊर्जा, ठीक है। पदार्थ का परमाणिक सिद्धांत सर्वप्रथम किसने दिया? दिया था जॉन डाल्टन, जॉन डाल्टन। कोशिका में ग्लूकोज का ऑक्सीकरण कहाँ होता है? कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया में, माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है तैंतालीस नंबर, पादप जगत में निम्नलिखित व्यष्टियों में से कौन सा मुख्यतः जलीय है? कौन सा मुख्यतः जलीय है? तो वो है शैवाल। क्या है? शैवाल, शैवाल, शैवाल किधर गया? ठीक है, इधर होगा। चलिए, परिपक्व दृढ़ तोट, दृढ़ तोक कोशिकाओं में, दृढ़ तोक कोशिकाओं में हो जाएगा काष्ठीय भित्ति होती है और ये मृत होती है। Option number D. पेनिसिलिन जैसा प्रतिजैविक रोकता है, प्रतिजैविक रोकता है जीवाणु में आरएनए संश्लेषण। अगला क्या है? एंटीड्यूरेटिक, एंटी, एंटीड्यूरेटिक हार्मोन निम्नलिखित में से कहाँ से स्रावित होता है? कहाँ से स्रावित होता है? वो होता है पश्च पीयूषिका, पश्च, पश्च पीयूषिका। निम्नलिखित में से कौन सा कमरे के ताप पर एक अभिलाक्षणिक गंध युक्त हरी पीली गैस के रूप में होता है? Chlorine, chlorine. निम्नलिखित में कौन एक तंत्रिका तंत्र हमारे शरीर की आश्रयदाता प्रणाली है? पैरासिम्पैथेटिक तंत्र, पैरासिम्पैथेटिक तंत्र। केसर मसाला बनाने के लिए पौधे का निम्न में से कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है? तो वह है वर्तिकाग्र, वर्तिकाग्र। अगला है फुम फू फुम फूस धूली धूली मयता, फुम फुस धूली मयता से वे ग्रसित होते हैं जो निम्न उद्योगों में काम करते हैं। कोयला के उद्योगों में काम करते हैं जो, ठीक है। चलिए, स्मरणीय तथ्य है, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कुंचिकल जलप्रपात है। कुंचिकल 415 मीटर, 455 मीटर कुंचिकल जलप्रपात। भार चुक्की, भार चुक्की एवं बालमुरी जलप्रपात स्थित है कर्नाटक में। बिहार जलप्रपात स्थित है राजस्थान में। गोकक जलप्रपात स्थित है कर्नाटक में। दूध सागर जलप्रपात स्थित है गोवा में, गोवा में।
अगला है, भारत की जलवायु है उष्ण कटिबंधीय मानसूनी। भारत की जलवायु है उष्ण कटिबंधीय मानसूनी, ठीक है। भारत में सर्वाधिक वर्षा होती है दक्षिण पश्चिमी मानसून से। भारत में जाड़े के दिनों में तमिलनाडु के तटों पर वर्षा होती है उत्तरी पूर्वी मानसून से। भारत में सर्वाधिक क्षेत्र में पाई जाने वाली मिट्टी है जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी। और इसमें पोटास की मात्रा अधिक होती है, पोटास की मात्रा अधिक होती है। यह भारत की सबसे उपजाऊ मिट्टी है जलोढ़ मिट्टी, पोटास की मात्रा इसमें ज़्यादा होता है। पुराने जलोढ़ मिट्टी को बांगर तथा नई जलोढ़ मिट्टी को खादर कहा जाता है। पुरानी को बांगर और नई को खादर। किस मिट्टी का निर्माण बेसाल्ट चट्टानों के टूटने से होता है? काली मिट्टी। इसमें मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, आयरन आदि की बहुलता होती है। इस मिट्टी का काला रंग टिटेनी टिटेनीफेरस टिटेनीफेरस मैग्नेटाइट की उपस्थिति के कारण होता है। इस मिट्टी को रेगुर मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। इस मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार महाराष्ट्र तथा गुजरात में है। कपास की खेती हेतु इस मिट्टी का प्रयोग किया जाता है। किसी किसकी उपस्थिति के कारण लाल मिट्टी का रंग लाल होता है? लौह ऑक्साइड, लौह ऑक्साइड। इस मिट्टी में आयरन एवं सिलिका की बहुलता होती है। इस मिट्टी की प्रकृति अम्लीय होती है। इस मिट्टी की जो प्रकृति है अम्लीय होती है और इस मिट्टी में आयरन एवं सिलिका की बहुलता होती है, आयरन एवं सिलिका की। विश्व में हरित क्रांति के जनक के रूप में जाना जाता है नॉर्मन ई बोरलॉग को, नॉर्मन ई बोरलॉग को भारत में हरित क्रांति के जनक के रूप में जाना जाता है। एम एस स्वामीनाथन को, स्वामीनाथन को, एम एम एस स्वामीनाथन को, ठीक है। भारत में हरित क्रांति का शुरुआत हुआ था उन्नीस सौ सड़सठ से अड़सठ ईस्वी तक। भारत में श्वेत क्रांति का शुरुआत हुआ था 1960 ईस्वी में। भारत में श्वेत क्रांति के जनक के रूप में जाना जाता है डॉक्टर वर्गीज कुरियन, डॉक्टर वर्गीज कुरियन, ठीक है। अगला है कृषि क्षेत्र में हुई महत्वपूर्ण क्रांतियां। हरित क्रांति खाद्यान्न उत्पादन, नील क्रांति नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन, रजत क्रांति अंडा उत्पादन और मांस लाल क्रांति मांस या टमाटर उत्पादन, भूरी क्रांति उर्वरक उत्पादन, बादामी क्रांति बादामी क्रांति बादामी क्रांति मसाला उत्पादन, पीली क्रांति तिलहन उत्पादन, सुनहरी क्रांति फल उत्पादन, गोल क्रांति आलू उत्पादन, आलू उत्पादन गोल क्रांति आलू उत्पादन, कृष्ण कृष्ण क्रांति बायोडीजल उत्पादन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस पर एक बार और रिपीट करता हूँ। हरित क्रांति खाद्य उत्पादन, नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन, रजत क्रांति अंडा उत्पादन, अंडा उत्पादन, लाल क्रांति मांस या मांस या टमाटर उत्पादन, लाल क्रांति मांस या टमाटर उत्पादन, भूरी क्रांति उर्वरक उत्पादन, बादामी क्रांति मसाला उत्पादन, पीली क्रांति तिलहन उत्पादन, सुनहरी क्रांति फल उत्पादन, गोल क्रांति आलू उत्पादन, कृष्ण क्रांति बायोडीजल उत्पादन। बहुत इंपॉर्टेंट था इसलिए मैं सोचा कि चलो एक बार और रिपीट कर देते हैं, क्या दिक्कत है, पढ़ना ही है तो रिपीट हो चाहे टिपिट हो, याद तो याद करना है, ठीक है, इसके लिए सोचना नहीं है, वो सब होते रहता है, उतना सोचेंगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगा मैटर एग्जाम में, भूल जाइएगा, फंस जाइएगा, क्या कीजिएगा, गाली दीजिएगा मास्टर को। चलिए अगला क्वेश्चन है, वेतन निधि सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? तो किया गया था J R Hicks, J R Hicks. कीमत प्रक्रिया किसकी एक विशेषता है? पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा बैंक दर में वृद्धि का निम्न में से क्या प्रभाव होगा? आ, क्या प्रभाव होगा? मुद्रा की पूर्ति या तरलता में कमी और, और बैंकों की साख सृजन क्षमता में कमी। एक और तीन हो जाएगा, ठीक है। एक और तीन किस ऑप्शन में आपको मिल रहा है? तो वो मिल रहा है एक और थ्री बी में। चैलेंजर गति का संबंध किस महासागर से है? चैलेंजर प्रशांत महासागर से, ठीक है। भारत में किस प्रकार के चट्टानों में सर्वाधिक हीरा पाया जाता है? हीरा, हीरा विंध्यन, विंध्यन, ठीक है, विंध्यन याद रखिएगा। अगला है, वर्णा तथा मूसी निम्न में से किसकी सहायक नदी है? वर्णा और मूसी, वर्णा मूसी अभी पढ़े थे, याद है ना, क्या पढ़े थे? कृष्णा, कृष्णा नदी का सहायक नदी है वर्णा मूसी। सिगार, सिगार घाटी निम्न में से किस हिमालय का भाग है? ट्रांस हिमालय, ट्रांस हिमालय। भारत का नियाग्रा किस जलप्रपात को कहा जाता है? किस जलप्रपात को कहा जाता है? चित्रकूट जलप्रपात, चित्रकूट जलप्रपात। ग्रेट सैंडी मरुस्थल किस देश में स्थित है? वो है आपका ऑस्ट्रेलिया में। बिहार में कितने कृषि जलवायु क्षेत्र पाए जाते हैं? वो है चार। अगला है, भारत का प्रधानमंत्री, भारत का प्रधानमंत्री नियुक्त होता है। जवाहरलाल नेहरू ने निम्न में से किस अधिनियम को गुलामी की दासता की संज्ञा दी थी? भारत शासन अधिनियम 1935। संविधान के निर्माण के लिए गठित संविधान सभा का प्रतीक चिन्ह क्या था? हाथी। वन्य जीव का संरक्षण नियम, संरक्षण निम्न में से किसके अंतर्गत आता है? तो वो है आपका मौलिक कर्तव्य से और राज्य के नीति निर्देशक तत्व से। तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी आपका सही, ठीक है। कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य है, कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य है, कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य अधिकतम लोगों का अधिकतम कल्याण करना, अधिकतम लोगों का अधिकतम कल्याण करना, कल्याणकारी राज्य। भारत के किस राष्ट्रपति को दार्शनिक राजा कहा जाता है? दार्शनिक, दार्शनिक राजा, डॉक्टर राधाकृष्णन को। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में पंचायती राज्य संस्थान का प्रावधान है? अनुच्छेद 40, अनुच्छेद 40। यह है आपका, यदि पंचायत को भंग किया जाता है तो उसका चुनाव कितने समय के भीतर करवाया जाना अनिवार्य है? तो है 6 माह। किस समिति ने भारत में लोकपाल की नियुक्ति का सुझाव दिया था? तो वो दिया था प्रशासनिक सुधार आयोग, प्रशासनिक सुधार आयोग। पन्नालाल घोष का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? पन्नालाल घोष वो है बांसुरी से। राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो 1948 ईस्वी को की गई थी। 1990 में एचटीएमएल का आविष्कार किसने किया था? एचटीएमएल, एचटीएमएल का आविष्कार किया था दोस्तों टिम वर्नर्स, वर्नर्स-ली, टिम वर्नर्स-ली। अगला है, संयुक्त राष्ट्र संघ के किस अंग को दुनिया का पुलिसमैन कहा जाता है? दुनिया का पुलिसमैन सुरक्षा परिषद। कांची के मुक्तेश्वर मंदिर का निर्माण किस शासक के द्वारा करवाया गया था? किस शासक के द्वारा करवाया गया था? तो वो है आपका नंदीवर्मन सेकेंड, नंदीवर्मन सेकेंड, ठीक है। मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को कितने भागों में विभाजित किया था? तो वो किया था सेवन, सेवन में। स्वामी विवेकानंद के द्वारा बेलूर मठ की स्थापना कब की गई थी? तो वो की गई थी दोस्तों आपका अठारह सौ संतानवे ईस्वी को। किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल के दौरान नेटिव मैरिज एक्ट को पारित किया गया था? Lord North, Northbrook, Lord Northbrook. मैं एक क्रांतिकारी के रूप में कार्य करता हूं कथन है, किसका कथन है? जवाहरलाल नेहरू का। विजयनगर सम्राट का, सम्राट पर शासन करने वाले शासकों का क्रम है संगम, सुलुभ, तुलुभ, अरा, अराविडु, अराविडु, ठीक है। निम्नलिखित किसका मिलान सही नहीं है वो करना है 30 नंबर में, ठीक है। तो 30 नंबर का आंसर बताइएगा कौन सा हो जाएगा, मिलान सही नहीं है, तो इसका सही नहीं है मिलान, ठीक है। फकीर विद्रोह बंगाल, अहोम विद्रोह असम और तेभागा, तेभागा विद्रोह बंगाल, ठीक है, तेभागा विद्रोह बंगाल। अगला क्वेश्चन है कि किस सिख धर्मगुरु के ने गुरुमुखी लिपि का आरंभ किया था? गुरुमुखी लिपि गुरु आनंद ने, ठीक है। यूएनडीपी ने अपनी पहली मानव विकास रिपोर्ट किस वर्ष प्रकाशित की थी? किस वर्ष प्रकाशित की थी? तो 1990 ईस्वी को। दी थर्ड पिलर पुस्तक के लेखक हैं, दी थर्ड पिलर पुस्तक के लेखक हैं रघु, रघुराम जी राजन, रघुराम जी राजन।
चौंतीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण में शामिल है? कौन पर्यावरण में शामिल है निम्नलिखित में से? आपको बताना है। हम्म, सभी, मतलब भूमि, पशु, पौधा, सभी। आल्प्स पर्वत के विस्तृत क्षेत्र से संबंधित देश कौन है? तो वो होगा आपका फ्रांस, स्विट्जरलैंड, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। दूध उदाहरण है, दूध, दूध उदाहरण है पायस का, पायस का, ठीक है, पायस का। अगला है एक्वारेजिया निम्नलिखित में से किसे मिलाकर बनाया जाता है? वो है आपका H C L H N O three, ठीक है। शक्ति का मात्रक होता है वाट। किस वनस्पति शास्त्री को वनस्पति वर्गीकरण की व्यापक रूप से प्रयोग की जाने वाली प्राकृतिक प्रणालियों के आरंभिक सृजकों में से एक होने का श्रेय दिया गया? अगस्त विल्हेम आई आइचलर आइचलर। डायनमो एक डायनमो एक युक्ति है जो परिवर्तित करती है, क्या करती है? परिवर्तित करती है यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में, ठीक है। अभावजन्य अभावजन्य रोग किसे कहते हैं? वो है आपका पोषक तत्वों के अभाव के कारण होने वाले रोग को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्न पर विचार कीजिए, यह मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है और यह विशेष प्रकार की कोशिकाओं के क्षारीय रस स्रावित करते हैं। हम्म? उपयुक्त कथन निम्न में से किससे संबंधित है? तो अग्नाशय से संबंधित है। अगला क्वेश्चन पे आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन पारिस्थितिकी तंत्र का अजैविक घटक नहीं है? अजैविक घटक नहीं है, वो है जीव। आनुवंशिक विकारों के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। एक महिला वर्णांध है पर उसका पति वर्णांध नहीं है, इसके एक पुत्र और पुत्र और एक पुत्री है। इस संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन के सही होने की सर्वाधिक संभावना है? दोनों संतान वर्णांध नहीं होंगे, वर्णांध नहीं होंगे, दोनों संतान वर्णांध नहीं होंगे। निम्न में से कौन अन्य जीवों से भिन्न है? जीवों से भिन्न है केकड़ा, केकड़ा। फूल के प्रजनन का भाग कौन सा होता है? प्रजनन, फूल के प्रजनन का भाग कौन सा होता है? तो होता है पुंकेसर और कार, कार्पलस, कार्पलस। ज्वार, ज्वार निम्न में से किस कुल का फसल है? किस कुल का फसल है? ज्वार ग्रैमिनी का है, ग्रैमिनी। ग्लूकोज के पूर्ण अपघटन से कितने एटीपी अणु उत्पन्न होते हैं?
वो है आपका 38। निम्नलिखित में से कौन सही कथन नहीं है? सही कथन नहीं है। पपीते के पीले रंग का कारण सोलेनिन होता है, सोलेनिन होता है, ये गलत हो जाएगा। टमाटर में लाल रंग का एक कारण लाइको लाइकोपीन होता है, एस होता है। सेब के लाल रंग का कारण एंथोसाइनिन होता है, होता है। लाल मिर्च के लाल होने का कारण कैप्से कैप्सेसिन होता है, कैप्सेसिन लाल मिर्च में, सेब में एंथोसाइनिन, एंथोसाइनिन सेब में, और टमाटर में होता है लाइकोपीन, ठीक है। सत्य फल होता है, सत्य फल होता है निवेचित एवं विकसित अंडाशय, तो आंसर हो जाएगा सी। चलिए स्मरणीय तथ्य हम लोग देख लेते हैं। गिरना सिंचाई परियोजना स्थित है गिरना महाराष्ट्र में। पंबा, पंबा सिंचाई परियोजना है केरल में। गिरना हो गया महाराष्ट्र में, पंबा हो गया केरल में। भारत में राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद का गठन किया गया उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में। देश में पहला लौह इस्पात कारखाना स्थापित किया गया अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में पश्चिम बंगाल में। भिलाई इस्पात संयंत्र का स्थापना हुआ उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में रूस के सहयोग से। राउरकेला इस्पात संयंत्र का स्थापना हुआ उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में जर्मनी के सहयोग से। बोकारो स्टील प्लांट का स्थापना हुआ उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी को रूस के सहयोग से, ठीक है। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया का स्थापना हुआ उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में। भारत में एल्यूमिनियम का पहला कारखाना स्थापित किया गया था उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। सूती वस्त्रों की राजधानी के रूप में जाना जाता है मुंबई को। गोल्डन फाइबर के नाम से जाना जाता है जूट को, जूट को। भारतीय जूट निर्माण का स्थापना हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। एसोसिएट सीमेंट कंपनी एसीसी, एसीसी की स्थापना हुआ था उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में। मध्य प्रदेश का नेपानगर प्रसिद्ध है कागज उद्योग के लिए। भारतीय उर्वरक निगम का स्थापना हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में, उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। कुटीर उद्योग बोर्ड उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी को लागू हुआ था, स्थापना हुआ था। केंद्रीय सिल्क बोर्ड उन्नीस सौ उनचास में, भारतीय हथकरघा बोर्ड उन्नीस सौ पचास ईस्वी में, अखिल भारतीय खादी एवं ग्रामो ग्रामोद्योग बोर्ड उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को, लघु उद्योग बोर्ड उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को। भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग है N H forty four, N H forty four. Bharat का सबसे छोटा राष्ट्र राष्ट्रीय मार्ग है, राष्ट्रीय मार्ग है आपका सैंतालीस ए में, सैंतालीस ए का, ठीक है। स्वर्णिम स्वर्णिम चतुर्भुज योजना के अंतर्गत राष्ट्रीय राजमार्ग की लंबाई है अंठावन अंठावन सौ छियालीस किलोमीटर, अंठावन सौ छियालीस किलोमीटर। भारतमाला परियोजना का संबंध है सड़क निर्माण से और सागरमाला परियोजना का संबंध है बंदरगाह विकास से, बंदरगाह विकास से, ठीक है। तो अगला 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 क्या हो जाएगा, forty five, forty five number question का फर्स्ट फोर्टी फाइव नंबर ये सेट नंबर है, ठीक है। इसका हम लोग क्या करेंगे, फर्स्ट से देखेंगे, है ना। तो संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति को संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाने का अधिकार है? तो हो जाएगा अनुच्छेद 108। निम्नलिखित में कौन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचक मंडल के सदस्य नहीं होते हैं? नहीं होते हैं, आपका हो जाएगा राज्य विधान परिषद के निर्वाचन सदस्य, ठीक है।
नीति निर्देशक तत्व के संबंध में गलत कथन को चुनिए। गलत कथन को चुनना है, वो है इन्हें लागू करने के लिए न्यायालय में ले जाया जा सकता है। ठीक है, किस समिति ने पंचायतों को आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाने की सिफारिश की? आत्मनिर्भर बनाने की सिफारिश की दोस्तों, वो है आपका एल एम सिंघवी समिति, एल एम सिंघवी समिति। ठीक है, किस संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया? मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया बयालीसवें संविधान संशोधन में। ठीक है, संविधान के भाग बारह में किससे संबंधित प्रावधान किया गया? तो किया गया दोस्तों केंद्र और राज्यों के मध्य वित्त का बंटवारा। ठीक है, चलिए, संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को विधि निर्माण की शक्ति प्रदान करता है? कौन करता है? जल्दी से सात नंबर का आंसर बताइए। अनुच्छेद दो सौ तिरपन। केशव केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद उन्नीस सौ तिहत्तर में दिए गए किस निर्णय को सर्वोच्च न्यायालय के सबसे महत्वपूर्ण निर्णयों में से एक माना जाता है? वो है आपका संविधान की आधारभूत संरचना का सिद्धांत के लिए। ठीक है, चलिए नाइन नंबर है, संविधान के के भाग सत्रह में संघ के शासकीय प्रयो प्रयोजनों के लिए प्रयोग होने वाले अंकों का वर्णन है, यह निम्नलिखित में से कौन है? तो वो है आपका आंसर हो जाएगा आपका भारतीय अंकों का अंतर्राष्ट्रीय रूप। ठीक है, राज्यपाल के संबंध में गलत कथन को चुनिए, गलत कथन को आपको चुनना है। ठीक है, तो गलत कथन कौन सा है? तो गलत कथन है आपका वेतन राज्य के संचित निधि से दिया जाता है, एकदम दिया जाता है। वेतन भारत के संचित निधि से दिया जाता है, नहीं। और फिर क्या है, पेंशन राज्य की संचित निधि से दिया जाता है, दिया जाता है। और फिर ये नहीं दिया जाता है, वो पेंशन नहीं दिया जाता है। पेंशन भारत की संचित निधि से दिया जाता है, भारत की संचित निधि से दिया जाता है। ये सही हो जाएगा, ये सही हो जाएगा, गलत हो जाएगा दो तीन, तो आंसर हो जाएगा आपका सी। ठीक है, चलिए अगला है ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है ग्यारह नंबर क्वेश्चन कि किस शासक को उसके सिक्कों पर वीणा लिए हुए अंकित किया गया किया गया है? तो वो है आपका समुद्रगुप्त। ठीक है, वैदिक काल में आजीवन अविवाहित रहने वाली कन्याओं को निम्नलिखित में क्या कहा जाता था? तो क्या कहा जाता था दोस्तों? ये बारह का आंसर हो जाएगा आपका अमाजू, अमाजू। ठीक है, चलिए अगला क्या है, ताम्रपाषाणिक स्थलों में अनाज का सबसे बड़ा साक्ष्य किस स्थल से प्राप्त हुआ है? तो किस स्थल से प्राप्त हुआ है दोस्तों? तो वो है नवदा टोली से, नवदा टोली। ठीक है, नवदा टोली। चौदहवीं शताब्दी सदी पूर्व पूर्व का बोगा बोगाजकोई बोगाजकोई अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो वो प्राप्त हुआ था एशिया महा माहनर माहनर से। ठीक है, निम्नलिखित में से किस संगठन का नाम वर्ष अठारह सौ पचासी में बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रखा गया? तो वो है भारतीय राष्ट्रीय संघ को। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय संघ को।
अगला है, सुभाष चंद्र बोस के बारे में निम्नलिखित में से गलत कथन का चयन कीजिए। गलत कथन का चयन कीजिए, तो गलत कथन ये हो जाएगा बी है दिया हुआ, और सही वाला पढ़ लेते हैं, गलत गलत वाला पढ़ेंगे तो फिर वही याद आएगा, इसलिए सही सही वाला खाली पढ़िए। उन्नीस सौ अड़तीस में, उन्नीस सौ उन्नीस सौ अड़तीस एवं उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस के अध्यक्ष बने, ठीक है, ठीक बात है। इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ तैंतालीस को सिंगापुर में आज़ाद हिंद सरकार का गठन किया, सही बात है। उन्होंने उन्होंने तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा दिया, ठीक है, ठीक है दोस्तों। सत्रह नंबर क्वेश्चन पे आ जाइए। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन है, मस्त मस्त जा, जागीर की शुरुआत किस मुगल शासक ने की? तो किस मुगल शासक ने की दोस्तों? तो वो है औरंगजेब। फतवा ए आलमगीरी मुस्लिम कानूनों का एक संकल संकलन है, निम्नलिखित में से किस शासक के शासनकाल में लिखा गया था? तो ये लिखा गया था दोस्तों आपका औरंगजेब, ठीक है। कलकत्ता में हिंदू कॉलेज के संस्थापक कौन थे? कलकत्ता में, तो कलकत्ता में थे आपका राजा राम मोहन राय, ठीक है, राजा राम मोहन राय। लॉर्ड डलहौजी के द्वारा भारत में रेलवे लाइन डालने का मुख्य उद्देश्य क्या था? मुख्य उद्देश्य क्या था? खानों को बंदरगाहों से जोड़ना, ठीक है। असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी कपड़ों को जलाने को एक निष्ठुर बर्बादी किसने घोषित किया? किसने घोषित किया? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने, ठीक है। द्वितीय सम्मेलन, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किसने किया था? कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किया था दोस्तों आपका महात्मा गांधी ने। निम्नलिखित ब्रिटिश प्रधानमंत्रियों में से किसने भारत में क्रिप्स मिशन भेजा था? भारत में क्रिप्स मिशन भेजा था विंस्टन चर्चिल, विंस्टन विंस्टन चर्चिल, ठीक है। अगला है मिलान करने वाला, ठीक है, मिलान कीजिए चौबीस नंबर का, चौबीस नंबर का मिलान कीजिए। तो एक का हो जाएगा क्या? केसर का हो जाएगा आपका जम्मू कश्मीर, केसर जम्मू कश्मीर। दूसरा का हो जाएगा काली मिर्च का, काली मिर्च का, काली मिर्च का हो जाएगा केरल। हल्दी का हो जाएगा, हल्दी का हो जाएगा आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश। जीरा का हो जाएगा, जीरा का हो जाएगा राजस्थान। मसाला शीर्ष उत्पादन क्षेत्र, केसर उत्पादन होता है जम्मू कश्मीर में केसर, और काली मिर्च, काली मिर्च केरल में, काली मिर्च केरल में। और हल्दी होता है आपका आंध्र प्रदेश में हल्दी होता है। राजस्थान में होता है जीरा, राजस्थान में जीरा होता है। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका सही, ठीक है। किस कीमत को किसानों के लिए बीमा कीमत की संज्ञा दी गई है? बीमा कीमत, बीमा कीमत, ठीक है, तो हो जाएगा आपका न्यूनतम समर्थ समर्थ्य मूल्य, न्यूनतम समर्थ्य मूल्य, ठीक है। चलिए अगला है, राष्ट्रीय कृषि तथा ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना किस समिति की अनुशंसा पर की गई थी? तो वो था आपका दोस्तों शिवरामन सिंह समिति, शिवरामन सिंह समिति, ठीक है। चलिए अगला है, भिलाई इस्पात संयंत्र किस देश की सहायता से स्थापित किया गया? किस देश की सहायता से स्थापित किया गया? तो वो है आपका सोवियत संघ से, ठीक है। निम्न पर विचार करें, ठीक है, विचार कीजिए। गर्म और शुष्क जलवायु, दूसरा है हल्की और गीली सर्दी, सदाबहार ओक के पेड़, उपरोक्त भौगोलिक विशेषताएं निम्नलिखित में से किस क्षेत्र की विशिष्ट विशेषताएं हैं? तो वो है आपका भूमध्य सागरीय की, भूमध्य सागरीय की, ठीक है, भूमध्य सागरीय की। अगला है, निम्नलिखित में कौन एक सही सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है, माना दर्रा सिक्किम वाला जो है ना ये सही नहीं है और सब सही है। बड़ा लाचा, बड़ा लाचा हिमालय हिमाचल प्रदेश, और सिपकी सिप किला, सिप किला है हिमाचल प्रदेश, और जेलेपला, जेलेपला है सिक्किम में, ठीक है। ये सब सही था, गलत वाला सी था तो सी आंसर हो जाएगा। नामचा बरवा हिमालय के किस श्रेणी में स्थित है? तो वो है आपका हिमाद्री या बृहद हिमालय, ठीक है। चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन है, नदियों की विसर्प वाहिका जो गोखुर झील के रूप में पाई जाती है क्या कहलाती है? वो है मन कहलाती है, मन। मरुदान किसे कहा जाता है? मरुदान मतलब रेगिस्तान में हरियाली व जल वाला क्षेत्र, हरियाली या जल वाला क्षेत्र। निम्नांकित घास के मैदानों में कौन सही सुमेलित है? तो है आपका लानोज वेनेजुएला, लानोज वेनेजुएला, ठीक है। आयतन की दृष्टि से साफ पानी की सबसे बड़ी झील है, साफ पानी की सबसे बड़ी झील है बैकाल। टोरेस जलडमरू मध्य किन दो द्वीपों के मध्य स्थित है? तो वह है ऑस्ट्रेलिया एवं पापुआ न्यू गिनी के मध्य, पापुआ, पापुआ न्यू गिनी के मध्य टॉरेंस। फाइबर ऑप्टिक्स किस सिद्धांत पर कार्य करता है? फाइबर ऑप्टिक्स वो संपूर्ण आंतरिक परिवर्तन पे, संपूर्ण आंतरिक परिवर्तन पे कार्य करता है, ठीक है। चलिए अगला है, मेढक के संबंध में निम्न लिखित में असत्य कथन कौन सा है? मेढक के संबंध में तो सत्य है जो है आपका दोस्तों कार्यांतरण में, कार्यांतरण में आंत बड़ी हो जाती है। एक कार्बन क्रेडिट का मान कितना होता है? एक कार्बन क्रेडिट का मान जो होता है दोस्तों एक हज़ार किलोग्राम सी ओ टू, एक हज़ार किलोग्राम सी ओ टू। मानव शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी प्रतिशत होती है? मानव शरीर में, मानव शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा जो होती है दोस्तों सिक्सटी फाइव परसेंट होती है, ठीक है, सिक्सटी फाइव परसेंट होती है। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है उसको चूज करना है, तो सुमेलित नहीं है आपका तांबा गैल्वनीकरण, तांबा गैल्वनीकरण, ठीक है। मैग्नीशियम आतिशबाजी, manganese fertiliser, tungsten electric bulb, electric bulb. निम्नलिखित में से किसकी मात्रा अम्ल वर्षा में सबसे अधिक होती है? वो होती है आपका H two S O four. सांस लेने एवं छोड़ने की क्रिया के दौरान कौन सी गैस की मात्रा प्रवाहित नहीं होती है? तो कौन सी गैस प्रवाहित नहीं होती है? तो होता है नाइट्रोजन, ठीक है।
दूध का आपेक्षिक घनत्व किससे मापा जाता है? दूध का आपेक्षिक गति वो मापा जाता है लैक्टोमीटर से। निम्नलिखित तत्वों में से पृथ्वी पर सबसे भारी प्राकृतिक तत्व कौन है? तो वो है आपका यूरेनियम। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा, कौन तना का उदाहरण नहीं है? तना का उदाहरण नहीं है तो वो हो जाएगा आपका शकरकंद। शकरकंद जो है तना का उदाहरण नहीं है। आलू, गन्ना, अदरक है जो कि तना का उदाहरण है, तना का उदाहरण। आमाशय तथा क्षुद्रांत्र द्वारा यकृत में पोषण युक्त रक्त पहुंचती है, उस वाहिका का नाम क्या है? उस वाहिका का नाम है यकृत प्रवेश द्वार सिरा। ठीक है, यकृत प्रवेश द्वार सिरा। मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग कौन है? तो वो है आपका दोस्तों प्लीहा, प्लीहा। ठीक है, प्लीहा। चलिए 48 नंबर क्वेश्चन किधर गया? इधर है। आइए, वस्त्र निर्माण में प्रयोग में लाए जाने वाले ऐसे पदार्थ जिनका स्रोत पादप नहीं होता है कहलाते हैं, वो कहलाते हैं आपका संश्लिष्ट तंतु, संश्लिष्ट तंतु। निम्नांकित में से कौन सा आनुवंशिक रोग नहीं है? आनुवंशिक रोग नहीं है वो है डेमेंशिया, डेमेंशिया। हमारे शरीर के मुख्य रूप से ऊर्जा प्रदान करता है, हमारे शरीर को मुख्य रूप से ऊर्जा प्रदान करता है कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट। ठीक है, विश्व की पहली रेलगाड़ी चलाई गई थी, विश्व की पहली रेलगाड़ी 1825 ईस्वी में। भारत में पहली रेलगाड़ी चलाई गई थी 1853 ईस्वी में। विश्व की पहली रेलगाड़ी 1825 में और 1853 में चलाया गया था भारत में पहली रेलगाड़ी। भारत में पहली विद्युत ट्रेन चलाई गई 1925 ईस्वी में, विद्युत ट्रेन, विद्युत ट्रेन चलाया गया था 1925 ईस्वी में। भारत में पहली राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन चलाई गई थी उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, उन्नीस सौ पच्चीस में चला गया था रे विद्युत ट्रेन। ठीक है, भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में। ठीक है, उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में, अठारह सौ तिरपन ईस्वी में पहली बार चलाया गया था। और भारतीय रेलवे बोर्ड का राष्ट्रीयकरण हुआ था उन्नीस सौ पचास ईस्वी में। रेल बजट को आम बजट से अलग किया गया था उन्नीस सौ चौबीस पच्चीस को, एकवर्थ कमेटी के सिफारिश पर, एकवर्थ कमेटी के सिफारिश पर। रेल बजट को पुनः आम बजट में शामिल किया गया दो हज़ार सत्रह ईस्वी को। कलकत्ता मेट्रो रेल की शुरुआत, शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को। दिल्ली मेट्रो रेल की शुरुआत हुई थी दो हज़ार दो ईस्वी को। ठीक है, स्वतंत्र भारत का पहला मोनो रेल चलाया गया था 2014 ईस्वी को मुंबई में। भारत का पहला रेलवे विश्वविद्यालय खोला गया था बड़ौदा गुजरात में खोला गया। ठीक है, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह मुंबई, मुंबई में। ठीक है, भारत का सबसे गहरा बंदरगाह विशाखापत्तनम का है। भारत का कृत्रिम बंदरगाह जो है चेन्नई है, कृत्रिम बंदरगाह। भारत का ज्वारीय बंदरगाह है कांडला, कांडला। ठीक है, राष्ट्रीय मार्ग जलमार्ग एक तरफ है, एक तरफ लंबाई है और कहाँ से कहाँ तक जाती है। N W one, N W वन सोलह सौ बीस किलोमीटर इलाहाबाद से हल्दिया, इलाहाबाद से हल्दिया जाती है। N W two, N W two, N W two अठारह आठ सौ नौ, आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर, आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर सादिया से, सादिया से धुबरी, सादिया से धुबरी। और N W three, N W three जाता है दो सौ पाँच किलोमीटर है कोल्लम से कोट्टापुरम, कोट्टापुरम। और N W four, N W four है जो है उन्नीस सौ उन्नीस, दस सौ पंचानवे, दस सौ पंचानवे काकीनाडा से मरक, मरक्काम, काकीनाडा से मरक्काम जाता है, दस सौ पंचानवे किलोमीटर का है चार वाला। N W, N W five, N W five छः सौ तेईस तलचर से धमरा, तलचर से Dhamra. N W six, N W six एक सौ इक्कीस किलोमीटर लखीमपुर से भांगा, लखीमपुर से भांगा, ठीक है। चलिए अब छियालीस नंबर प्रैक्टिस आ गया है, अगले वीडियो में छियालीस नंबर से देखेंगे। इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, बच्चों।